वेल्कम बेक टु दा मार्केट ग्रीक्स एवरीवन एंड वी आ गोइंग टो एनलाइज दी मार्केट्स की आज पूरे वीक में क्या हुआ है निफ्टी-50 में बैंक निफ्टी में आज पर्टिकुलर्ली क्या हुआ है और अपके एक्सपक्टेशन्स जो है मार्केट से आपक और मेरी होने चाहिए ठीक है तो सबसे बहले तो यह वीकली कैंडल देख लेते हैं निफ्टी-50 की ठीक है 17 में को जो वीक स्टार्ट हुआ था उसकी कैंडल है अब यह एक ग्रीन कैंडल है तो इस कैंडल को जो है मारू बोजू कैंडल स्टिक पैटन्स केंदर बुला जात है और एक बुल्ड ट्रेंड हमें देखने को मिलता है ठीक है तब इसमें कोई डाउट नहीं कि यह कैंडल स्टिक पैटन वैसे ही है और यह मारू बोजू कैंडल है पर मारू बोजू कैंडल की जो सिगनिफिकेंस है वो मैक्जिमम तब होती है जब मार्केट में एक पहले जब प्राइज़ गिर रही हो पहले उसके बाद इस तरीकी की कैंडल फॉर्म हो तो हम देखते कि एक रिवर्सल आता है एक रिवर्सल कैंडल है ठीक है तो अब आप देखेंगे कि मार्केट में प्राइज़ यहां पर गिर रही थी इस जगहा पर कहीं तर अगर यह मारू कैंडल पेटर्ण सके अंदर सबसे ज़्यादा पाउर्फुल रिवर्सल केंडल है यह पर अब यहां पर अगर आप देखो तो लास्ट वन टू थरी वीक से प्राइज़ हायर क्लोज हो रही हैं यहां पर जो जो क्लोज था यहां पर प्लोज जो क्लोज के नीचे आया तो डाउन ट्रेंड में प्राइज़ गिर थोड़ी नारी थी, प्राइज़ तो राइजिंग थी, फिर यह मारू बोजू बनी, अब ऐसी बात नहीं किसकी सिगनिफिकेंसी खतम हो जाती है, पर कम हो जाती है, डेफिनिटली, इसलिए अगर एक डाउन ट्रेंड के बाद गिरती प्राइजिस के बाद अगर एक केंडल बनती, तो हम एक क्लियर कट बोलते है कि अब तो प्राइजिस रिवर्स लेंगी उपर जाएंगी, उतना कॉंफिडेंसली नहीं बोल सकते है, पर फिर भी अभी मुझे जो लगता है परसनली वो यह एक बोलस ने तो है कंट्रोल ले क्योंकि इस तरीके की प्राइजिस गिरने के बाद एक रेड केंडल बनाने के बाद यह जो इतनी बड़ी ग्रीन केंडल बनाई है इसकी एक अलगी सिग्निफिकेंस है, तो अभी करेंटली, करेंटली देखो ऐसा है कि मार्केट पहले रेंज के अंदर था, हमने पहले काफ आपको ध्यान होगा की बुल फॉर्म में था, फिर मार्केट अभी रेंज के अंदर भी रेंज के अंदर था, पिछले काफी दिनों से डेली टाइम फ्रेम पर और अरली टाइम फ्रेम पर अमने लगाई हुई थी रेंज अगर आप प्रीवेस वीडियो चेक कर सकते हैं, त पर जब एक consolidation से निकल कर, market किसी तरीके के अपने trend में जानी की try करता है, momentum create कर रहा हो रहा होता है market के अंदर, तो उस time पर थोड़ी मुश्किले बढ़ जाती है, थोड़ा difficult हो जाता है, क्योंकि market में volatility बढ़ जाती है, एक दिन अप एक दिन down जाता है, इसलिए, पर अभी जो लग रहा है, उसको देखते हो यही बात है, यही लग रहा है कि market जो अब एक trend ले लेगा, क्योंकि यहां पर देखो कि prices higher close हुई, फिर यहां पर आप देखो कि prices low close हो गई, पर अब वापिस higher close हो गई, तो बुल्स कंट्रोल में रहना चाहरे है, तो मुझे तो अभी लगते इस टाइम पर क्या है, कि market volatility और इतना momentum shift होता है, कि हमें views जो है अपने update करते रहने हैं, हम rigid होके, new stick नहीं कर सकते कि अभी यह मेरा view और मेरा view यही रहेगा, जब momentum create होने जा रहे है, तो views आपको भी इस momentum के साथ change करना पड़ेगा, और according to that trade करना पड़ेगा, जिसके definitely मुझ to keep reviewing myself, my work, और देखना पड़ेगा कि अब market में का direction तो as far as, मुझे upcoming week जो है, अभी तक positive लग रहा है, week start होने के बाद अगर कुछ changes आते हैं, momentum shift होता है, तो हमें तब उस बारे में तब decide करना पड़ेगा, ठीक है, अब daily basis पर बात करते हैं, अब daily basis पर अगर देखोगे, तो वापे से strong green candle तुम्हें last देखने को मिलेगी, market ने यहाँ पर जो अपने previous resistance पर support लिया, और फिर एक green candle लगा दिया, तो definitely, monday को भी bullish views ही है market के अंदर, और इस से पहले को important level दिखनी रहा, इस को माल लो या इस को माल लो यह जिखो, यहाँ पर भी top यह दो top बने थे, तो दूर है, means अगर किसी भी दिन market के अंदर, अगर हमें 2% का भी अगर movement दिख गया, तो यह resistance तक पहुच जागा market, इसलिए मुझे तो definitely लगता है, upcoming week में इसको test करेगा, जाएगा इसको test करने, उससे पहले हो सकता है कि वापे support को test करे, वो हमें running market में, running week में ही decide होगा, पर ज momentum shift होता है, और कोई change आता है, तो तब analysis करके पता चलेगा, अभी तक तो यह लग रहा है कि उस resistance को test करेगा, अब Monday को positive opening देगा, पर मैं यह नहीं कि रहा हूँ कि positive opening देगा, तो मलब सिर्फ direct उपर जाएगा, positive opening देगा, पर मेरी expectations है कि एक बार तो market वापिस यह जो level है इसको test करेगा, तो मुझे ऐसा expected है कि इस green candle के बिल्कुल pass में यह candle लगाएगा, और positive opening देगा, पर retest करेगा, और एक red candle मुझे लग रहा है कि बनेगी, ठीक है, तो यह expectations है nifty-fifty से तो, एक बार bank nifty को analyze करते है, अगर bank nifty को देखे है, तो bank nifty के अंदर अगर यह candle देखो के weekly की, तो support लेकर काफी अच्छा candle बनाया, तो यह भी same momentum हमें यहाँ पर display कर रहा है, as far as अभी तक जो दीख रहा है उससे, ठीक है, डेली टाइम फ्रेम पर लिखे जाओं, तो resistance ब्रीच करके उपर closing दिए और काफी time बाद यह देखो, इतने time बाद resistance के उपर जाकर closing दिए, तो positive opening पर retest इसके अंदर भी expected है, clear cut सी बात है, अभी bullish है, तो early hours में मंडे को long opportunities मिलेगी, और late hours में shorting opportunities मिलेगी, क्योंकि दोनों ही अपने पुरान लेवल को test करना वाले है, अभी तक जो expected है, वो यही है, कि next week में nifty 50 और bank nifty दोनों ही expectations है, अभी तो bank nifty 50 से और nifty 50 से, ठीक है, और अगर within अभी कुछ change होगा, momentum shift होगा, तो उसकी बाद तब करनी पड़ेगी, उसको तब analyze करना पड़ेगा, क्योंकि अभी market consolidation से trend में जाने की try कर रहा है, तो उसके बीच में हमें भी patience रखना ज़रूरी है, ठीक है, market को आप follow कर नहीं करेगा, so I hope सारी बात clear है, bank 50 and 5050 को लेकर, so thank you so much for watching, please do like this video, share this video and do not forget to subscribe our channel, thank you so much